A very good morning to all of you आप सभी को रादे रादे आज है 16 नवंबर और 16 नवंबर 2021 के हर्याना करेंट अफेर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Star IQ चैनल पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है अगर आपने अभी तक Star IQ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और डेली करेंट अफेर वीडियो के जो पीडियो फाइल आपको चाहिए तो आप मेरा गूगल प्ले स्टोर से अप्लिकेशन डाउनलोड करिएगा Star IQ जिसका नाम है दोस्तो अगर मुझसे पढ़ना चाहते हो अनेकैडमी पे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए मेरे प्रोफाइल लिंक पे क्लिक करके मुझे आप अनेकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं मेरी हर कलास फ्री में देखने के लिए आप मेरा Unlock Code Star IQ इसका इस्तमाल जुरूर करिएगा ठीक है इससे आप लोगों को 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा अगर कोई आप नया कोर्स परचेज करते हैं तो दोस्तो लास्ट टाइम में आपसे सवाल किया था उसका सही जवाब क्या था कि हाली में कुल 64 अवोर्ड थे अभी दिये गए थे और उन 64 स्पोर्स अवोर्ड में से हर्याना को कितने खेल पुरुसकार मिले हैं तो इसका सही अंसर था 17 एक अच्छा और एक बहतरिन सवाल है एक्जाम में आने के लिए आज का पहला सवाल क्या होगा हर्याना सरकार ने किन खेल परतियोगिताओं में भाग लेने वाले बच्चों पे लगी दस्वी काक्षा तक की शर्त को हटा दिया है तो इस सवाल का ठीक अंसर रहेगा अंडर 17 आपको पता है कि हर्याना के खेल एवं युवा मामले के राज्य मंत्री का नाम है सरदार संदीप सिंग इन्होंने ही इस जो खेल परतियोगिताओं में भाग लेने वाले जो दस्वी तक के बच्चे हैं उन पे अंडर 17 पतियोगिताओं वाली जो सर्थ है उसको हटा दिया है दस्वी से बड़ी कलास में पढ़ रहा बच्चा अंडर 17 केटेगरी में भाग नहीं ले सकता था पहले ये थी शर्थ और इसको अब हटा दिया है अब से पहले नियम था कि अंडर 17 खेल पतियोगिताओं में केवल दस्वी कक्षा तक के ही बच्चे भाग ले सकते थे अब इस वाली सर्थ को हटा दिया है अब हर्याना सरकार का इसे पीछे मकसद इतना सही है कि जादा से जादा बच्चे जो है ना माता पिता का नाम उपर कर सके वो देश का भी नाम उपर कर सके ठीक है ना इसी लिए हर्याना सरकार ने एक इतना अच्छा सा और एक बढ़िया सा फैस्टा लिया है ये हर्याना के हैं खेल मंत्री सरदार संदीप सिंग इनका नाम है इनके जीवन पे सूर्मा 1 और सूर्मा 2 मूवी बनी हुई है दलजी दोशांस जो है ना उन्होंने इनका करेक्टर या इनका रोल जो है वो अदा किया है अच्छा दलजी दोशांस वाला तो आपको ठीक है याद रहेगा ही क्योंकि आपने मूवी बगरा देखी रखी है ये हर्याना के शाहबाद के रहने वाले हैं जीते पिहोवा से हुए हैं ये भी याद रखना आप लोग किस सहर में रास्टरपती रामनात कोविन की पतनी सविता कोविन दवारा बड़े बर्ड पार्क का उदगाटन किया जाएगा हर्याना और पंजाब दोनों की राज़दानी यानि की चंदीगड के अंदर सी वाला आप्शन जो है इस सवाल का बिलकुल ठीक रहेगा सीटी ब्यूटीफूल के तरच पर सीटी फोरेस्ट को नई पहचान मिल गई है और अब इसे एक बर्ड पार्क के नाम से भी जाना जाएगा क्योंकि यहां पे बहुत बड़ा सा जो है ना वो पक्षियों का पार्क बनाये जाएगा 16 नवंबर यानि कि आज ही के दिन रास्टरपती रामनात कोविन की पत्नी जिनका नाम है सविता कोविन वो ही इस बर्ड पार्क का उद्गाटन करेंगे ठेक है ना और दूसरी बात है एक्वेटिक बर्ड जो एवेरी है उसमें पानी और जमीन पर रहने वाले बर्ड है वो भी यहां पे देखने को मिलेंगे ठीक है पान साल तक की बच्चों की इसमें एंटरी फ्री रहेगी बाकी बारा साल से उपर के बच्चों की तीस रुपे के टिकेट लगने वाली है ठीक है पक्षियों के गोंसले से लेके सब भी परकार की जरूरते जो है यहां पे पूरी की गई है तो यह आपका है और की हायट देश के अभी तक है सब्ही एरवेरी में सबसे ज़ादा रखी गई है ठीक है जो की 2400, 2400 स्क्वेर मिटर के इरिया के इंदर यह नैच्रल बर्ड पार्क बना है इस परकार का है यह बर्ड पार्क ठीक है ना यह पक्षियों के लिए अगला सवाल है कि हाल ही में कि इस्ते महिला शुरुक्षा के प्रती जागरुकता बढ़ाने के लिम साइकल रेली जागर्टी यात रा कि स्रुवात की है तो इसके स्रुवात की है P.K. अगरवाल ने जूकि हर्याना पुलिस के D.Z.P. है पर्शान्तकुमार अगरवाल सी ऑप्शन जो है इस सवाल का बिलकोई ठीक रहेगा हर्याना पुलिस के दवारा सुरू की गई है एक महीने की साइकल रेली आतरा है और इसको इसका नाम दिया है जगरिक्ती आतरा इसको हरी जंडी दिखा के रवाना इन्हों ने किया है पीके अगरवाल ने कारण है बस इसका इतना ही कि महीलाओं के खिलाफ जो हो रहा है सामाज के अंदर या यूँ कहिएगा जो कुरूतियां फैली हुई है उनको हटाने के लिए सामाज एक सुरुक्षा बढ़ाने के लिए ऐसा किया गया है इसो देशे के लिए बस हर्याना पुलिस के ये तरीका भी हो जाएगा कि हर्याना में सबसे ज़ादा पुलिस स्टेशन भी है मतलब पुरे भारत में सबसे ज़ादा महीला पुलिस थाने हर्याना के अंदर ही है 34 प्लस के आसपास है ठीक है तो भी आप याद रखिएगा इसका एक नारा भी दिया इन्होंने जागरुक नारी शक्ति हमारी ठीक है तो यह जागरिक्ति यात्रा है और अगले महीने तक चलेगी यह ठीक है ना पंचकुला से शुरू ही जागरिक्ति यात्रा 10 देसंबर 2021 को पंचकुला मुक्याले में ही सामापन पे होएगी है 1194 में किलो मीटर त्या करने वाली है यह ठीक है ना 16 पुलिस महिला साइकल के दवारा जो है ना यह ग्रामर और सहरों के अंदर जो है यह कवर किया जाएगा इस पूरी आत्रा को अगला सवाल है कि हाल ही में किस के अंदर सवयम साहिता समू के दवारा राजिव गांदी महिला महाविधाले के अंदर यह चाय कैंटीन है ठीक है 10 रुपे 10 सोरी जो है ना जरूरतवन्द महिलाएं हैं यहां पे काम करेगी उनको रोजगार दिया गया ठीक है सवयम साहिता समू के रूप में और कॉलेज क के लगबग जो है ना वो 3,200 के आसपास यहां पे चात्राएं हैं तो वो सभी जो यहां पे आती हैं तो यूँ कहिएगा एक परकार से सरम सहायता या रोजगार के जो रूप है एक बड़ा रोजगार के रूप में जो है ना शुरुआत यहां से हुई है धीरे-धीरे करके इ रूप दे सकती है ठीक है ना इसलिए इस कंटीन को हर्याना गौर्मेंट के तरफ से जो है ना वो भी अपरूबल दिया गया है यह भी याद रखना आप लोग हाली में किसे हैफेड चीनी मील के महा प्रभंदक के रूप में नुक्त किया गया है मंदीप कुमार को यानिकि एवाला आप्शन जो है इस सवाल का बिलकुल ठीक रहेगा अशोक कुमार मीना जो कि स्पेशल सेकेर्टरी और गौर्मेंट ओफ हर्याना के है उन्होंने जो है ने इनके निक्ति के आदेस दिये है इतनी ही बात आपको याद रखनी है अगला सवाल है कि हर्याना के किस जि थी के उन्यन का आदर्स जिला बनाया जाएगा करनाल में आपको पता हुआ करनाल के काच्वा गाओं में सबसे पहले ई-लाइबरी भी खुली थी ये बात भी आप याद रखियेगा ठीक है और ये जो आपके समाना बडू है बड़ा गाओं है यहाँ पे जो ना ऑक्सी वन और सरदार पटेल कुस्तकालिय की स्थापना भी जो है ना होने वाली है बहुत ही जल्दे करनाल डिस्टिक के अंदर हर्याना की किस जिले में गीता मेराथन का आयोजन किया जाएगा कुछेत्रा के अंदर यानि कि B वाला आप्शन जो है इस सवाल का बिलकुल ठीक रहेग दो दिसंबर से लेके 19 दिसंबर के बीच में होने वाला है ये भी बात आपको याद रखनी है ठीक है ना तो काफी इपॉटन्ट होगा गिता मौटसो इस बार का चलिए जैसी के साथ में ये लेक्च्चर तो समाप्त करता हूँ आपके लिए क्यूसन छोड़ के जा रहा आज रात को साड़े आठ बजे स्टार आएक्यू चैनल पर लाइव मिलूंगा आपको मैं आप मुझसे लाइव भी कनेक्ट हो जाईएगा धन्यवाद